राजकारन हे भावनेवर चालत नहीं। लोक इथे आपले भविश्याचा विचार करता है। राजकारन हे भावनेवर चालत नहीं। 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 आफकारन हे भावनेवर चालत नहीं। तेया नुसार तेनी तैयरी किली, तेयरी चांगली धाली, सुधैवाने उमेदवारी तैंचे बाजुने आली, इतर पक्षानी ही तेला कुटलाई पद्धतीचा नाक मुरडल नाई, और कॉंग्रेस्ची बाजु जी प्रबल हायला पाई जोती, ती चांगला प्रकारे पर उन्तु इतर विदान सभा मतदार संगा मदे काय परिणाम दिशल तो खरतर याशमती ठाकूर यहनी कॉंग्रेस करून एक हातानी ही खिंड लड़ावली होती, आनी तेयाचा परिणाम फक्त ती उसा विदान सभा मतदार संगस नाई, तर एकंदरीत अम्रावती लोक मतदार संगात जानावला, तैस प्रमाने बडवनतव आनखडे है जरी दर्यापूर चे असले, तरी ही कॉंग्रेस चेही तिते स्वताचा ही तिते बरस सया होता, आनी पुर्वाश्रमी चे बडवनतव आनखडे है आर्पियाए चे असले मुले, तैंची तैंना तिते मदत मियाली चाहे, परन्तु बाकी चाही मतदार संगात ज्या प्रकारे कॉंग्रेस ने आकरमक प्रचार शुरुवाती पासुनाच केला, आनी ज्या प्रमाने नवनितराना या शुरुवाती पासुनाच कुठे तरी अडखडत तेंची प्रचाराची सुरुवात जाली, कारन बिजेपी ने तेनना पहले बासुना चंतरगत विरोधाचा सामना करावा लागला त्या मुले आनी महायूती ची एकंदरिताच शक्ती शीन असल्या मुले बिजेपी वतिरिक्त महायूती चा बाकी जे अलायंस पार्टनर आहे ती शक्ती बीन असल्या मुले त्यांची सोबत तेनना मियाली नाई, सोबताच बाकी मद्दार संग रालेले जा सहापई की दोन मद्दार संग आहे, तिथे प्रहार चे दोन आमदार होते, चांदुर बादा रचलपूर चे बच्चु कडू स्वता ते नवनी त्रानांचा कट्टर विरोधिन मदे गनला जाताथ, आनि ते समर्थक आमदार जे आहे, मेलगाट चे जिते नवनी त्रानांचा स्वताच वर्चस वर्चस वा आहे असा बोल्ला जाते, तर या दोन मद्दार संगात नवनी त्रानां ना कछा प्रकारे मत मियूँ शकताथ, याचा वरस बरच कई विजयाच गनित अलम बुना है? मेलगाट हा नवनी त्राना ला सर्वत जास्त मत देनारा विदान सवा आहे, या वर्ची काय वाट्टे तुमाला कुर्णाच पाल्ड जल्राइल मेलगाट मेलगाट हा तसा परंपरागत हिंदु तो वाजी विचाल सरनी चा उमेद वाराला पाठी शी उबारानारा मद्द संगाला मोठा परंपाना मोद्य आहे, ते विड़वड़ी दिसलेला हे, यंदा ही नवनी तराना ते चारून भरपूर मोठा परंपाना लेड़ करतील, तोस लेड़ तैंचा विजय वर्ची काय वर्ची करेल, और दुसरी विच्ट अशी आहे कि तीउसा मद्दर संगाल म संगाल परंपाना अधि, ते अमुए उटलास अम्रावती मदे बड़वणत वांखेले आगाले वर रातील, बंदरा मदे ही ते बरुबरीत रातील, आनि अचलपूर मद्दर संगा हा समसमान रहिल, मने बड़वंत वांखेले दिन जभू बानी नवनी दर आडा, तो हा सम समान असना ही बढ़वन ता वांखलेंचाटी धोका दायका है जर तैनना निरोड़ुन आच असेल तर या पद्ध तिनी या तिनी साही मद्दार संगाचा समीकरन राणा रहे पन मेलगाठा निरनायक ठाली आनन राज आमबेडकर आनि बच्चु कडू या दोन दोगां चा उमेदवारी ने या दोगां ना फटका बसू शकतो का या या फटका बसना ने बच्चु कडू या प्रहार संगटने चे जे उमेदवार होते दिनेश भूप अनन राज आमबेडकर चा विशय जो आये तो फक्ता भावनीक ठेक आधार ओर आये बाबा साहिबां चे नातू या तेनना एक आधारा चा स्तान आये परन्तु राजकारन हे भावनेवर चालत नहीं लोक इथे आपले भविशय चा विचार करता भावना प्रधान आता लोक राहलेले नहीं मनो जो आमबेडकरी समूद आये या तला फक्ता पास्ते साथ टक्के मत हे अनदराज आमबेडकर कड़े जाती दोन पास्त टक्के मत हे प्रहार चा याच्या कड़े जातील प्रहार पक्षा कड़े चानिमित्ता न तिनेश भूप कड़े जातील उर्वरीत नवड टक्के मत जी आहे दलीत आनी मुस्लिमान ची ही सरण सरण बढ़नत वान खळूँजे महाविकास आगाणी कड़े जातानी दिससत आゃये आता एक विषेयसा है आला कि वारत्या टक्ये वारी छा मतादाना चा टक्ये वारी छा तरत मारती मताची टक्ये वारी ही नौ मतादार ही न सून ही एंटी राना होती आनी एंटी राना असले आ मुड़ा जो दलित आनी मुस्लिम हाँ जो मतदार एका पेशा न एका मोठा जिद्धी न समोर आला है तेचा मुड़ा इते या मतदार संगात मतदाना जी टक्के बारी वाड लेली आए नौवड टक्के दलित आनी मुस्लिमान चा मतदान हे नौवड टक्के जालेला है तेचा मुड़ा या मतदार संगात टोप और सरड सरड आज चितरा है कि बड़बन तवान खड़े हेच या मतदार संगात नेतरूत वकरती सेकंड वर टुल्य बड़ लड़त देऊन या नौनीत राना जातील नौनीत रानांची मेजर चुक आये कि तैननी भाजब हाँ पक्षव स्विकारला तेनचा जे माक्चा मतदान होता या विरोधात गेलेला है भाजब जिल्यात कुट्या आये तर इ theories 3-4 2 मतदार संगे ऐखा कॉंग्रेस कड़े आये ति उसा अम्रावती अनि धर्यापूर रहा शरूर 3 मतदार संगे कॉंग्रेस कड़े आजै आये तै आमदार आनचा जीतो प्रस्ता आये परन्तु एक मेजर चुग ही जाली आए कि भाजब ची तिकेट घेने हेश्ण नोनीत राना यानि चाप रहा भावासो प्रमुग कारण असेल यह जे शोई दूसरा कहीं नहीं आपको क्या लगता भईया कौन किसका पाड़ा जड़ लोकसभा में अमरावती लोग सभा की बात करें तो देश से अलग नहीं है पूरे अमरावती शहर में पूरे देश में जो वातरवन चालो है क्योंकि जो बात अभी कही कि मुद्दे कुछ नहीं की लड़ाई होनी चाहिए कि तुमने जो नोडबंदी की उससे क्या फायदा हुआ अगनी योजन्या ल लोगों के समझ में आगए कि जिस भ्रहों में हम जी रहे वह भ्रह्म है अखिकत कुछ हो और तो उस अखिकत की जो उपर से जो रचार चलते हैं वो यह तक भी रहा यहां तक भी कहीं मुद्दे पर आपता अा नवनीत Τराणा वाले युवसाविञान बोलते कि काटे की टक्कर है यदि उनको ये शब्द बोलना पड़ता कि काटे की टक्कर है जो पास साल लगातार मदार संग में रहे लगातार लोगों के संपर्क में रहे कहीं मदार संग से बाहर नहीं रहे बड़ी-बड़ी योजना लाने की बाते किये सब किया लेकि उसके बाउजिद उनको बोलना पड़ता कि हमारे काटे की टक्कर है यदि वो बलते जहां उनके दो लाग तीन लाग से चुनके आने को बाद तो खही ना खहीं सारी चीजों में गरवर्ड है कि लोगों ने सीधा सीधा हैं पर बीजेपी को नकार दिया बीजेपी में नवनी तराना कहीं नहीं कि इस 1292 में एक्सेडेंटली जगदिश गुपता चुनके आगे क्यों कि कॉंग्रेस की दो उम्मिदार उस समय यहां पर खड़े रहे थे तो उस समय थोड़ी सी यहां पर बीजेपी की बात चली और उस समय देश में राममंदिर का भी मुद्दा था मजजीद तोड़ी गई थी यह जो मुद्दा है लोगों को घर कर गया पूरा का पूरा कि नहीं कहीं तो भी पानी अलग जगा जा रहा रहा रही नवनीत राना की बात कि जैसे हम अंतर जाती विवा करते हैं एक लड़की दूसरे समाज के घर में जाती है तो उस समाज को समझने में उस घर को समझने नियम समझने को चार से पास साल लग जाते हैं यदि नवनीत राना को जब पहले दिन से हिंदूतों का प्रचार करते हो चले गई तो उस समय में से बीजेपी नो उससे स्विकार कर लेने चाहिए तो बीजेपी में पूरी की पूरी अभी तक ढल जाती है बाहर से आई भी बी चक्कर में जो यहां के बीजेपी के जो भी प्रस्ता भी ते उनको कहीं तो भी हड हुआ है जिस ताकत से जिस इससे क्यूंकि एक बात तो बोलना पड़ेंगा बीजेपी का नेट्वर्ट बहुत अच्छा है उनका पहुच उस बूत तक है जहां तक कोई नहीं पहुच पा प्राथमेक दुरुष्ट्या बढ़नत बान खड़ेंगा यहां मतदार संगासा दरी पुले दिसाता है मत्र नवनित राणां चाई अनेक जमेचा बाजुआ है जसा हिंदुत वादी मतदार आहे और आदिवासीत मेलगाटा मदले तैननी जी कई बांधनी केली जिल्ल्याम साथ तेनन तेनता जो कई संपरक आहे और मोदीन ची महिलान मदी असनारी जाका योजन आहे ताचे जे लाभारती आहे यहां मुठा पाट बढ़ाए परन्तु दूसरी कड़े नवनित राणा ना एक फटका भाज़ेपसा अंतर्गत कलह हा तेनना निचीता पसनार आहे और मुध्या या मतदार संगा मद आहे फारशे नोते मुध्य स्थानी कसाला पायज होते परन्तु दू मुद्य काही प्रमाणात हाज आज आहे मदाने चा मध्यमतु परहार चा उमेध वारात्स मुद्यान कशा पद्दतिना न राणा निक इतलो याहा सुद्दा मुद्धा भीकास ऐसे मुद्ध से खैसे अधरी क्रोप या ठीकानी नहीं है, इतलिया मुलाना नोकरे नहीं है, इतलिया मुलांच जी मुला नोकरी साथी मुडं़या मुंबई जाते नी पेंशन नागरे Actsней के गेला पासवर्षात राणान नी काई केला है मांडला प्रश्ण मांडले असतील पर किती प्रश्ण सुटले ये दिकल तैनना खुप मजे असा ताक्ती न सांगता लाने उलट पक्षी कॉंग्रेस न या मतदार संगात तैननी कई जे कई दगड रोवले होती भूमी पुजना अनि त्याचा वरस याननी शिंदुर चडवला है कई जे सांगतले ते कई ये शेश्वी धलला है लड़त अत्यांत तुल्ला बड़ाय सपष्ट सांगाई से शाल्यात बढवनत वानकडे काही प्रमाना सध्या पूड़ो दीसता है परंतु हिंदुत वादी मतदार लाभा अब्रवती चे जेश्ट पत्रकार स्तानिक मुद्या वर ही निवन्डुक जाली ने के वर आरोप प्रत्या रूपा मदे ही अम्रोथी लोग सबीची निवन्डुक पार पड़ी आता मतदारानी मतदानत केले आता कौल कौनाला दिलेला है एनारे चार जुनला अपलेलाला क क्यामेरमेन अम्बोल देश मुख से प्रने निर्बान एबीपी माजा अम्रोथी एबीपी माजा उगडा डोले बगानीट